हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों आज की इस वीडियो में हम देखेंगे जैसे free fire में हम सेटिंग के ऑप्शन पे जाते हैं, उसके अंदर हम लोग के डिस्प्ले का जो ऑप्शन है इसमें एक सेटिंग मिलता है हम लोग को notch screen नाम से। ये जनरली सभी मोबाइल में ऑफ रहता है, तो इसको अगर हम लोग ऑन करेंगे तो ये सेटिंग हम लोग के free fire में क्या इफेक्ट लेकर के आएगा और ये सेटिंग क्यों दिया गया रहता है, इसी के बारे में आपको पूरी जानकारी मिल जाएगा, ऑन या फिर ऑफ करने का क्या इफेक्ट पड़ेगा, ठीक है। और दोस्तों आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और बेल आइकॉन में से ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले मैं अपने मोबाइल का सेटिंग को आपको दिखाता हूं, तो उसके लिए मैं सेटिंग पे चले जाता हूं free fire के। उसके बाद आपको डिस्प्ले के अंदर आना है और सबसे नीचे में आपको notch screen करके एक ऑप्शन दिखाई देगा। तो मेरे में ये अभी ऑफ है, पहले से ही ऑफ है, ठीक है। जब से मैं free fire ओपन किया हूँ तब से ये ऑफ है मेरे में। तो ये ऑफ है तो हम लोग के free fire में कैसा दिखाई दे रहा है ये मैं आपको बताता हूँ, ये सेटिंग क्या काम करता है। तो इसके लिए मैं यहाँ पर से इसको क्लोज करता हूँ। अब यहाँ पर देखिए आप, जब ये सेटिंग ऑफ रहेगा तो यहाँ पर देखिए लेफ्ट साइड में जितना भी इवेंट है ये सब पूरे पूरे स्क्रीन से चिपका हुआ है। आप देख पा रहे होंगे पूरे स्क्रीन से चिपका हुआ है। यहाँ पर स्टोर का जो आइकॉन बना हुआ है छोटा छोटा, ये पूरे स्क्रीन से चिपका हुआ है, ठीक है। और राइट हैंड साइड में देखिए यहाँ पर इवेंट का जितना भी पेज है या फिर हम लोग का गिल्ड वाला जो आइकॉन रहता है ये सभी पूरे स्क्रीन से चिपका हुआ है। यहाँ पर हम लोग का हर एक चीज स्क्रीन से चिपका हुआ है। और मैं अपना कस्टम एचयूडी भी ओपन करके दिखाता हूँ। उसके लिए यहाँ पर सेटिंग पे आ जाते हैं और कंट्रोल्स के अंदर कस्टम एचयूडी पे चले जाते हैं। तो इसमें देख लीजिए हम लोग का मैप पूरे पूरे स्क्रीन से चिपका हुआ है, मतलब पूरे साइड पे है मैप, ठीक है। और यहाँ पर हम लोग का जंप का बटन, फायर का बटन और इधर ऊपर में जो गन बॉक्स रहता है और ऊपर में जो सेटिंग का आइकॉन रहता है जहां पर हम लोग जितना किल किए रहते हैं लाइव, ये सभी पूरा पूरा स्क्रीन से चिपका हुआ है। लेकिन यहीं पर इस सेटिंग को हम लोग ऑन कर देते हैं, डिस्प्ले के अंदर पे notch screen को हम लोग ऑन कर देते हैं, ठीक है। यहाँ पर मैं ऑन कर रहा हूँ, तो ऑन करेंगे तो ये तुरंत इफेक्ट नहीं करेगा हम लोग के गेम को। इसके लिए सबसे पहले हम लोग को अपना गेम को रीस्टार्ट करना पड़ेगा, मतलब पूरा पूरा आपको क्लोज करना है, इसको मिनिमाइज से पूरा हटाना पड़ेगा और उसके बाद फिर से रीओपन करना है अपने गेम को, मतलब फिर से आपको ओपन कर लेना है। उसके बाद ही ये सेटिंग अप्लाई होगा हम लोग के free fire में। तो पहले का आपको मैं दिखा चुका हूँ और उसके बाद इसको अब देखिए क्या इफेक्ट लाता है और उसके बाद मैं बताऊंगा कि इसका जनरली यूज क्या होता है। तो गाइज अभी मेरे मोबाइल में सेटिंग ऑन हो चुका है क्योंकि मैं free fire को रीस्टार्ट कर लिया। ऑन करने के बाद सेटिंग को आपको एक बार फिर से मैं दिखा देता हूँ डिस्प्ले के अंदर। तो देख लीजिए ऑन है, ठीक है। अब इसका इफेक्ट देख लीजिए, लेफ्ट साइड में देखिए जितना भी इवेंट का जितना भी आइकॉन था और ऊपर में जितना भी इवेंट आया हुआ था ये सब हल्का हल्का खिसक चुका है, मतलब लेफ्ट साइड में हल्का सा जगह छूट गया है हम लोग का, ठीक है। और वैसे ही राइट हैंड साइड में देख लीजिए इवेंट का जितना भी आइकॉन बना हुआ था, गिल्ड आइकॉन बना हुआ था, ये सभी थोड़ा थोड़ा खिसक गया है। नीचे में हम लोग का स्टार्ट बटन भी थोड़ा सा खिसक गया है। ऐसे भी मैं अपना कस्टम एचयूडी भी आपको दिखाता हूँ, तो वो भी हल्का हल्का सभी चीजें खिसक गया होगा। तो यहाँ पर देखिए मैप खुलता है वो भी हम लोग का खिसक चुका है। ऐसे ही राइट हैंड साइड में पूरा पूरा जंप का बटन, या फिर सीट का बटन या फिर ऊपर में गन बॉक्स, ये सभी खिसक चुका है हल्का हल्का। मतलब इसका जनरली यूज ये है कि हम लोग का लेफ्ट और राइट में हल्का हल्का ये डिस्टेंस छोड़ दे रहा है, ठीक है। तो इसका यूज क्यों रहता है, मतलब ये सेटिंग आपको कब ऑन करना चाहिए कब ऑफ रखना चाहिए, इसके बारे में हम बात करते हैं। तो ये सेटिंग पहले नहीं रहता था free fire में, क्योंकि पहले के मोबाइल में ऊपर और नीचे में बहुत सारा बेजल्स रहता था। मतलब ऊपर में कैमरा रहता था, नीचे में मिनिमाइज का बटन रहता था, बैक करने का बटन रहता था, ये सभी बटन रहता था। ऊपर और नीचे में बहुत सारे जगह छूटा रहता था। मतलब अगर हम लोग हाथ में पकड़ रहे हैं मोबाइल को तो कोई भी कंट्रोल को टच करने के लिए हम लोग के पास मतलब आराम से डिस्टेंस रहता था कि हम लोग कोई भी फायर बटन वगैरह को टच कर सकते हैं। लेकिन जैसे जैसे मोबाइल छोटा होता गया और उसका डिस्प्ले को बढ़ाते गए तो डिस्प्ले पूरे पूरे कॉर्नर को टच करने लगा। मतलब हम लोग हाथ में अगर मोबाइल को पकड़ेंगे तो पूरे हाथ के पास तक डिस्प्ले हम लोग का चला जाए रहता है। तो इस कंडीशन में हम लोग को आदत रहेगा अगर बेजल वाले मोबाइल यूज किए हुए हैं, जैसे आईफोन वगैरह में आता है अभी भी बेजल्स हल्का फुल्का, या फिर हम लोग का आसूस आरओजी में आता है उसमें भी अभी भी बेजल्स आता है हल्का फुल्का, तो वो सभी को यूज कर रहे हैं और अचानक से हम लोग फुल स्क्रीन मोबाइल को पकड़ लिए जिसमें पूरे लास्ट तक स्क्रीन दिया हुआ है, तब ये ऑप्शन अगर ऑफ रहेगा तब हम लोग को ये सब कंट्रोल यूज करने में बहुत ज्यादा दिक्कत हो जाएगा, क्योंकि एकदम से पूरे फिंगर तक हम लोग का ये कंट्रोल चला जाता है तो हम लोग टच नहीं कर पाएंगे अच्छे से। तब जाकर के ये ऑप्शन को हम लोग को ऑन करना है और ऑन कर देंगे तो जो नॉर्मल बेजल्स वाले हम लोग मोबाइल यूज करते हैं, जो पुराने मोबाइल होते थे जिसमें ऊपर में कैमरा नीचे में बहुत सारे बटन होते थे, वो सभी वाले मोबाइल यूज करते थे, तो इसको ऑन करके वैसे ही free fire को खेल सकते हैं। मतलब आप free fire को बहुत लंबे समय से खेल रहे हैं और आपका एक एक कंट्रोल पे हाथ बैठ चुका है अच्छे से, और आप कोई नया मोबाइल खरीदते हैं तो इस तरीके से इसको कस्टमाइज कर सकते हैं कि आपके पुराने मोबाइल के जैसे ये वर्क करने लगे। तो दोस्तों बस इस notch screen के यही यूज होता है यार, और कुछ भी काम नहीं है इसका। आप चाहें तो इसको ऑन भी कर सकते हैं, ऑफ भी कर सकते हैं, चाहे आपके पास कोई भी मोबाइल रहे अपने यूज के हिसाब से इसको कस्टमाइज कर सकते हैं। सो I hope दोस्तों वीडियो आप सभी के लिए हेल्पफुल होगा, और वीडियो आप सभी को अच्छा लगा यार तो वीडियो को लाइक जरूर कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन में से ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए। Thank you.